नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। आइए जानते हैं आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, किन जिलों में अंधड़ और बारिश की संभावनाएं बन रही हैं। इसके साथ ही बताएंगे आपके जिले के बारे में भी सही और सटीक जानकारी। तो आप सभी साथियों से विनती रहेगी वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। साथियों, आज भी राजस्थान के अधिकतर जिलों में बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम रहेगा। भले ही आज सुबह सुबह जो मौसम साफ है और अभी की जो लाइव सैटेलाइट तस्वीर है इसमें भी आप देख सकते हैं कहीं पे भी बादलों की आवाजाही नहीं देखने को मिल रही है। लेकिन आज दोपहर के बाद में राजस्थान के पश्चिमी भाग और दक्षिणी भाग के ऊपर बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिलेगी। लेकिन किसान भाइयों, डरने की बात नहीं है, इन बादलों से आज कहीं पे भी बारिश की संभावनाएं नहीं बन रही हैं। जोधपुर संभाग के जैसलमेर से लेकर बाड़मेर, जालोर, पाली, सिरोही, जोधपुर, इन सभी जिलों में है आज बादलों की आवाजाही दोपहर के बाद में देखने को मिलेगी। लेकिन कहीं पे भी बारिश की संभावनाएं आगामी 24 घंटों के दौरान नहीं है। उदयपुर संभाग की बात करें तो उदयपुर संभाग के भी उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, इन सभी जिलों में आज बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे भी बारिश की संभावना नहीं है। अजमेर संभाग, जयपुर संभाग, इसके साथ ही कोटा संभाग और बीकानेर संभाग। साथियों, इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में भी आज अधिकतर जो क्षेत्र हैं यहाँ पे आज तीखी धूप खिली रहेगी और दोपहर के बाद में फिर से बादलों की आवाजाही में यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और कुछ जयपुर संभाग के और कुछ कोटा संभाग के भाग हैं यहाँ पे चुटपुट बूंदाबांदी होने की संभावनाएं आगामी 24 घंटों के दौरान बनती हुई दिखाई दे रही। विशेष तौर पे आज शाम के समय में यहाँ पे कुछ स्थानों पे हैं वो बिल्कुल सीमित दायरे में है, वो गर्जना वाली स्थिति देखने को मिल सकती हैं। लेकिन यहाँ पे भी ज़्यादातर स्थानों पे मौसम बादलों की आवाजाही के बीच में शुष्क रहने का अनुमान रहेगा। बीकानेर संभाग की बात करें तो बीकानेर संभाग के कुछ हनुमानगढ़ से लेकर चूरू और कुछ झुंझुनू सीकर के आसपास वाले जो भाग है जो कि जयपुर संभाग के हैं, यहाँ पे आज शाम के समय में कुछ तेज़ गति से हवाएं चल सकती हैं, लेकिन यहाँ पे भी बारिश की संभावनाएं आगामी 24 घंटों के दौरान नहीं है। यानी संपूर्ण राजस्थान में आगामी 24 घंटों के दौरान है वो मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन कल शाम से है वो बादलों की सघन आवाजाही के बीच में कुछ स्थानों पर चुटपुट गर्जना वाली स्थिति बनने की संभावनाएं बन रही है। उनके बारे में आगामी मौसम बुलेटिन में आपको एकदम सटीकता के साथ में बताया जाएगा। किसान भाई, मैं आपको बताना चाहूँगा 16 मार्च से राजस्थान के क्षेत्र में मौसम में विशेष बदलाव देखने को मिलेगा और संपूर्ण राजस्थान में है वो खंड बारिश की संभावना, तेज आंधी यानी अंधड़ तूफान और ओलावृष्टि की संभावना 16 मार्च से लेकर लगभग 22-23 मार्च तक बनती हुई दिखाई दे रही है। और इस दौरान राजस्थान के अधिकतर जिलों में गर्जना वाली स्थिति, तेज अंधड़ वाली स्थिति और बारिश जैसी गतिविधियां हैं वह लगातार जारी रहेगी 16 मार्च से लेकर 22-23 मार्च तक। उससे पहले किसान भाई फसलों की कटाई का कार्य कर सकते हैं और आप सभी को है यथाशीघ्र फसल कटाई का कार्य करना चाहिए। तो किसान भाई मिलते हैं अगले बुलेटिन में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।